हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Saurabh. आज की वीडियो में आपको केले के छिलके से जुड़े कुछ बेहतरीन हैक्स बताने वाला हूं, जो शायद ही आपने पहले कभी सुने हों। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। आमतौर पर लोग केला खाने के बाद इसके छिलके को फेंक देते हैं और शायद आप भी ऐसा ही करते होंगे। हालांकि अगर आप चाहो तो इससे अपनी रोजमर्रा की जिंदगी के कई कामों को आसान बना सकते हैं। जी हाँ, केले के छिलके को आप अपने घर के कई कार्यों में इस्तेमाल कर सकते हैं। तो चलिए फिर आज की वीडियो में हम आपको केले के छिलके से जुड़े कुछ ऐसे ही हैक्स बताते हैं ताकि आप केले के छिलके का अच्छे से इस्तेमाल कर सकें। नंबर वन, पौधों के लिए बनाए प्राकृतिक उर्वरक। केले के छिलके से आप पौधों के लिए प्राकृतिक उर्वरक नेचुरल फर्टिलाइजर तैयार कर सकते हैं। इसे बनाने के लिए सबसे पहले छिलकों को पानी में उबालें और फिर इन्हें चार से पाँच दिन के लिए ऐसे ही छोड़ दें। इसके बाद केले के छिलके को पानी से निकालें और इसका इस्तेमाल प्राकृतिक उर्वरक के रूप में कर सकते हैं। इससे आपके पौधों को तेजी से बढ़ने में काफी मदद मिल सकती है। नंबर टू, जूते चमकाएं। आप चाहें तो केले के छिलकों का इस्तेमाल जूतों को चमकाने के लिए भी कर सकते हैं। अगर आप जल्दी में घर से जूते पहनकर निकल गए हैं तो ऐसे समय में आप केले के छिलकों का इस्तेमाल अपने जूतों को चमकाने के लिए कर सकते हैं। इसके अलावा जब भी आपको लगे कि जूते पॉलिश करने का समय नहीं है तो फटाफट केले के छिलके से जूते पॉलिश कर लें। नंबर थ्री, दांत साफ करें। कहा जाता है कि खिलखिलाती मुस्कान किसी को भी अपनी तरफ आकर्षित कर सकती है। इसके लिए जरूरी है कि आपके दांत मोतियों की तरह चमकने वाले हों और दांतों को मोतियों जैसे चमकाने के लिए आप केले के छिलके का इस्तेमाल कर सकते हैं। दरअसल टूथब्रश करने के बाद केले के छिलके से रोजाना दांत रगड़ने से उनमें चमक आ जाती है और कुछ ही दिनों में दांत मोतियों की जैसे चमकने लगते हैं। नंबर फोर, मच्छर या चींटी के काटने पर करें केले के छिलके का इस्तेमाल। जब कभी भी आपको मच्छर या चींटी काट ले तो इससे राहत के लिए आप केले के छिलके का इस्तेमाल कर सकते हैं। राहत के लिए जिस जगह पर मच्छर या चींटी ने काटा है उस जगह पर हल्के हाथों से छिलके को रगड़ लें। यकीन मानिए इससे तुरंत ही खुजली और सूजन की समस्या कम हो जाएगी। इसीलिए अगली बार आपको मच्छर या चींटी काटने पर सूजन आ जाए तो आप इस तरीके का इस्तेमाल जरूर करें। सो गाइस, ये थे केले के छिलके से जुड़े कुछ ऐसे हैक्स जिन्हें आप अपनी रोजमर्रा की जिंदगी के कामों को आसान बनाने के लिए कर सकते हैं। सो गाइस, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को एक लाइक और अगर आप चैनल पर पहली बार आ रहे हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखना। जय हिंद, जय भारत।